Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे इसराइल ने फिर से अटैक किया लेबनान पे और इस बार अटैक फतह के लीडर खलील मकदा के हुआ और उनको एलिमिनेट किया गया। तो अगर हम लोग लास्ट कुछ महीने में देखें तो इसराइल बहुत सारा कंट्रीज़ में डिफरेंट टाइम में अटैक किया है, बहुत सारे इंसान का इसके वजह से डेथ हो गया। अगर हम लोग इसराइल का व्यू देखें तो हम लोग को पता चलता है ये सारा जो एलिमिनेशन हो रहा है इसके पीछे ये लोग हमेशा अगेंस्ट इसराइल थे, कभी ना कभी ये लोग इसराइल में कुछ ना कुछ किया है जिसके वजह से इसराइल जो है अपने तरफ से ये स्टेप ले रहा है। ऑन the other side दुनिया इस वक्त वो थर्ड वर्ल्ड वॉर के जस्ट मतलब स्टार्टिंग पोजीशन में खड़ा है। कभी भी अगर कोई भी वॉर थोड़ा सा ज़्यादा एस्केलेट हो जाता है at that point of time ये वर्ल्ड वॉर थ्री के तरफ भी जा सकता है। मगर इसराइल को कौन ये बात समझाए, इसराइल अपने तरफ से अपना जो एलिमिनेशन प्रोग्राम है ये हमेशा चलता ही जाता है। डिफरेंट टाइम में इसराइल के जो दुश्मन है वो डिफरेंट कंट्रीज में रहते हैं और इसराइल अपने तरफ से उन लोगों का जो एलिमिनेशन है वो करता ही जा रहा है। तो अब आते हैं खलील मकदा पे। खलील मकदा लेबनान के सिटी सिडान के करीब में थे, एक कैंप पे वो जा रहे थे। अचानक से देखा गया कि उनके कार के ऊपर एक एयर स्ट्राइक हुआ और कार पूरा आग में जल गया। तो जब उनका बॉडी बाहर निकाला गया उसके बाद पता चला कि वो खलील मकदा है जो कि फतह के लीडर है। अगर हम लोग पास्ट में देखें तो इसराइल के स्कैनर में बहुत दिन से ये खलील मकदा और उनके जो ब्रदर है मुनीर मकदा दोनों ही थे, क्योंकि ये लोग बहुत दिन से वेस्ट बैंक में डिफरेंट टाइप ऑफ जो इकोनॉमिक सपोर्ट है वो प्रोवाइड कर रहे थे, साथ ही साथ जो वेपन सप्लाई है वो कर रहे थे। ऑन the other side जो टेरर फंडिंग है ये दोनों भाई मिलके वहाँ कर रहे थे, वो भी आईआरजीसी के सपोर्ट से। पास्ट में अगर हम लोग ये दोनों ब्रदर्स को देखें तो गाजा में भी जो हमास थे उन लोगों को भी ये दोनों जो ब्रदर्स थे ये लोग अपने तरफ से different type of terrorism funding होता है या फिर जो वेपन सप्लाई होता है ये सब कुछ कर रहे थे और इसके वजह से बहुत दिन से इसराइल के स्कैनर में ये दोनों भाई आ गए थे। ऑन the other side अगर हम लोग hezbollah को भी देखें लेबनान में at that point of time ये जो ब्रदर्स है ये उन लोगों को भी सेम सपोर्ट ही प्रोवाइड करते थे, मतलब जो टेरर फंडिंग चाहिए या फिर वेपन्स चाहिए या फिर और भी कोई ज़रूरत हो तो ये दोनों ब्रदर्स जो है ये फुलफिल कर रहे थे। तो इसके वजह से ये जो दोनों ब्रदर्स थे ये इसराइल के स्कैनर में बहुत पहले ही आ गए थे और इस बार जब इसराइल को चांस मिला तो इसराइल ने कम्प्लीटली अपने तरफ से एलिमिनेट कर दिया। आगे जाके अगर हम लोग फतह के जो प्रेजेंट लीडर्स हैं उन लोगों का बात सुने तो उन लोगों का कहना है कि फतह ही एक ऐसा संगठन है जो कि सीज़फायर मांग कर रहा था कि भाई सीज़फायर हो जाए और इसराइल जो है ये थम जाए, आगे जाके ये जो वार चल रहा है ये वार और आगे ना बढ़े और दुनिया में शांति आ जाए। मगर फतह के तरफ से कहा गया कि इसराइल ये कभी चाहता ही नहीं है, ये जो एरिया है ये एरिया हमेशा मतलब अशांत रहे या फिर इस एरिया में हमेशा वार चलता रहे, यही इसराइल का मोटो है और इसके वजह से ही इसराइल ये सारा कुछ स्टेप ले रहा है और इसके वजह से ही इसराइल ने इस बार जो है Fatah के जो लीडर्स है उनको मारा है। On the other side Palestine के जो Fatah के प्रेसिडेंट है महमूद अब्बास, उनका भी कहना है कि इसराइल ये जो किया है ये काफ़ी गलत किया है और आगे जाके हम लोग जो है इसका जवाब इसराइल को देंगे। अगर हम लोग लास्ट कुछ महीने में देखें तो इसराइल अपने तरफ से काफ़ी वार ओरिएंटेड हो गया है। इसराइल का जितना भी दुश्मन है, जो जो कंट्री में जहाँ जहाँ जो इसराइल के अगेंस्ट में स्टैंड लिया है, इसराइल एक एक करके ढूंढ ढूंढ के उन लोगों को मार रहे हैं। ऑन द अदर साइड अगर हम लोग गाजा स्ट्राइप में देखें तो वहाँ ऑलरेडी बहुत दिन से वार चल रहा है और हमास का जो मतलब काउंटिंग है वो बहुत ही कम हो गया है। इसके अलावा हम लोग अगर ईरान में देखें, ईरान के साथ भी प्रॉब्लम है, साथ ही साथ hezbollah जो है वो भी इसराइल के अगेंस्ट में है। तो बहुत सारा कंट्रीज प्रेजेंटली जो है इसराइल के अगेंस्ट में है। On the other side Israel के सपोर्ट में जो कंट्रीज है उनमें से सबसे बड़ा जो है वो है यूएस। आज के डेट में अगर हम लोग देखें, यूएस अपने तरफ से इसराइल को यूज़ कर रहा है और इसराइल के कंधे पे बंदूक रख के वो एक एक करके उनका जो दुश्मन है सबको एलिमिनेट कर रहा है। On the other side presently हम लोग अगर इसराइल का जो कंडीशन है हम लोग देख रहे हैं ये कम्प्लीटली वार ओरिएंटेड हो गया और मुझे नहीं लगता कि ये वार जल्दी खत्म होने वाला है। On the other side chances बहुत हाई है कि बहुत सारा कंट्री अगेंस्ट इसराइल जो हो रहा है सब मिल के एक साथ इसराइल के अगेंस्ट में खड़ा हो जाए, जिसका चांसेस हम लोग ऑलरेडी देखे थे कि रशिया का भी सपोर्ट था। ऑन द अदर साइड जो एंटी वेस्ट कंट्रीज है वो लोग कम्प्लीटली इसराइल के खिलाफ खड़े हैं। तो आगे जाके ये जो सिचुएशन ये और भी ख़राब हो सकता है और होपफुली इसराइल को पता है कि आगे इसको सब कुछ कैसे हैंडल करना है। ऑन द अदर साइड अगर दूसरा जो कंट्रीज है वो लोग एक साथ होके अगेंस्ट इसराइल खड़ा हो जाता है और इसराइल का जो मेन सपोर्ट है यूएस, तो यूएस में भी हम लोग को पता है कि नवंबर में इलेक्शन होने वाला है। तो आगे जाके अगर नवंबर में इलेक्शन हो जाता है तो उस टाइम के बाद, इलेक्शन के बाद कौन किसको सपोर्ट करेगा ये भी थोड़ा क्वेश्चनेबल है, जबकि ट्रंप अभी इसराइल को सपोर्ट कर रहा है। On the other side in future जाके क्या होगा ये हम लोग को कुछ भी पता नहीं। तो ये जो इसराइल का कहानी है ये इतना जल्दी ख़त्म होने वाला नहीं है और होपफुली हम लोग को बहुत कुछ आगे जाके देखने को मिलेगा। जैसे ही कोई नया अपडेट आएगा मैं आप लोग के लिए नया वीडियो बना दूंगा। होपफुली ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा मेरा YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P A U L को जाकर सब्सक्राइब कीजिए। बहुत सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक में बहुत सारा वीडियोस आपको वहाँ मिलने वाला है। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है आप अपने लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि इससे क्या होगा, आप क्या देखना पसंद करते हैं उन तक जाएगा और हम लोग जैसे जो क्रिएटर है हम लोग का जो रोजी रोटी है वो चलता रहेगा। आज इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो लेके मैं फिर से हाजिर हो जाऊंगा। जब सब्सक्राइब कर रहे हैं प्लीज़ जो बेल बटन है उसको क्लिक कर दीजिए, क्योंकि उससे आपको इंस्टेंट जो जब भी वीडियो अपलोड होगा आपको पास नोटिफिकेशन जाएगा और आप वीडियो जो है इंस्टेंट देख पाएंगे। Thank you.